नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। प्यू रिसर्च सेंटर की सर्वे रिपोर्ट, वैज्ञानिकों और विज्ञान पर अमेरिकियों का भरोसा घटा। बीजिंग में अब चीन में बादलों में मिले माइक्रोप्लास्टिक के कण, इससे मौसम पर असर पड़ने की आशंका भी। मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में मिस इंडिया श्वेता का कॉस्ट्यूम शो। पावागढ़ में महाकाली मंदिर में तीन लाख श्रद्धालु दर्शन के लिए पहुंचे। मोहनजोदड़ो में तांबे के सिक्के से भरा घड़ा मिला। फिनिक्स में रहस्यमयी बड़ी बिल्ली नजर आई। मिजोरम पहुंचे लोगों में से 550 नागरिकों को म्यांमार लौटाया। गाजा में हमले रोकने की मांग पर प्रस्ताव पास। पहली बार इजराइल के साथ नहीं आया अमेरिका, वोटिंग से दूर। छठ की छटा, पटना में 100 से अधिक घाट सजकर तैयार। कर्नाटक के पूर्व सीएम ने बिजली चोरी केस में अड़सठ हजार पाँच सौ छब्बीस रुपये जुर्माना भरा। कश्मीर में 18 घंटे चली मुठभेड़ में पांच आतंकवादी मारे गए। टेस्ला का प्लांट गुजरात या महाराष्ट्र में संभव, 20 लाख रुपए कीमत वाली कारें बन सकती है। ज्ञानव्यापी रिपोर्ट के लिए समय मांगा, सुनवाई आज। भोपाल गैस त्रासदी पर बनी वेब सीरीज पर रोक नहीं। आलोक शर्मा एसपीजी के महानिदेशक नियुक्त। पीएम बोले एआई का दुरुपयोग रोकना होगा। डीपफेक बड़ा खतरा, मुझे भी गरबा खेलते दिखाया। उत्तरकाशी की सुरंग में फंसे 40 श्रमिकों को बचाने इंदौर से वायुसेना के विशाल सी सत्रह विमान से भेजी मशीन और 22 टन के उपकरण। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।